नमस्ते बच्चों, साई राम। आज की कक्षा में हम एक नया पाठ शुरू करेंगे और नया पाठ शुरू करने से पहले मैं आपके लिए एक पहेली लेकर आई हूँ। आप वो पहेली पूछेंगे और मुझे बताएँगे उसका सही जवाब। आइए देखते हैं। यहाँ देखिए, मैं आपको कुछ चित्र दिखाती हूँ और उससे संबंधित प्रश्न पूछती हूँ, आप मुझे बताएँगे। ऐसी चीज़ जिससे हमें फल मिलते हैं, फूल मिलते हैं, फर्नीचर मिलते हैं और चिड़िया उस पर अपना घोंसला बनाती है। इसके अलावा हम दरवाजे पर तोरण लगाते हैं उसी से बनी हुई चीज़ों का। यस, बिल्कुल सही जवाब, बहुत जल्दी जवाब दिया। ये है पेड़। पेड़ पौधों से हमें काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है और इसी से संबंधित हमारा ये पाठ है। आइए शुरुआत करते हैं। यहाँ देखेंगे पाठ सोलह उपकारी पेड़। पाठ सोलह उपकारी पेड़। उपकारी अर्थात भलाई, भलाई करने वाला उपकारी पेड़। आगे बढ़ेंगे, पाठ शुरू करते हैं। तानिया और मीतू पक्की सहेलियां थी। दोनों साथ खेलती, घूमती और पढ़ती थी। इस पाठ में दो सहेलियां हैं, एक का नाम है तानिया और दूसरे का नाम है मीतू। दोनों कैसी सहेलियां थी? पक्की सहेलियां थी, अर्थात बेस्ट फ्रेंड। दोनों साथ खेलती थी, घूमती थी और साथ ही पढ़ती भी थी। एक दिन तानिया बीमार हो गई। उसके शरीर पर छोटे-छोटे दाने निकल आए। दाने देखकर परिवार के सभी लोग घबरा गए। एक बार क्या होता है, तानिया बीमार हो जाती है और उसके शरीर पर छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, जिसे देखकर उसका परिवार डर जाता है, घबरा जाता है। यहाँ देखेंगे चित्र में तानिया के चेहरे पर देखिए छोटे-छोटे दाने दिखाए हुए हैं। हाँ, तो इस तरह के दाने उसके शरीर पर आ जाते हैं तो सारा परिवार डर जाता है। तभी अचानक वहाँ मीतू की माँ आ गई। वे पेड़ पौधों के बारे में बहुत कुछ जानती थी। अच्छा, वहाँ कौन आ जाता है? मीतू की माँ। मीतू की माँ अर्थात उसकी सहेली की माँ। वे पेड़ पौधों के बारे में उनको काफ़ी सारी जानकारी थी। आगे देखेंगे, ये देखिए चित्र में तानिया की माँ और मीतू की माँ।
उन्होंने तान्या की माँ से कहा, आप लोग घबराइए नहीं। नीम की पत्तियों को पानी में अच्छी तरह उबालकर उस पानी से तानिया को स्नान कराइए। तानिया बिल्कुल ठीक हो जाएगी। यहाँ देखिए, मीतू की माँ ने तानिया की माँ को क्या उपाय सुझाया कि आप नीम की पत्तियों को पानी में अच्छी तरह से उबाल लीजिए और फिर उस पानी से तानिया को स्नान कराइए तो तानिया बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तानिया की माँ ने वैसा ही किया। तानिया के सब दाने ठीक हो गए। उसने यह बात अपनी सभी सहेलियों को भी बताई। तानिया की माँ ने क्या किया? जैसा कि मीतू की माँ ने उपाय बताया था, वैसा ही किया और तानिया के सारे दाने ठीक हो गए। फिर उसने ये बात अपनी सारी सहेलियों को भी बताई। कुछ दिन बाद सभी सहेलियाँ मीतू के घर गई। उन्होंने मीतू की माँ से कहा, आंटी, हमें पेड़ पौधों के बारे में कुछ बताइए ना। देखिए, तानिया के ठीक होने के बाद वो और उसकी सारी सहेलियाँ कहाँ गई? मीतू के घर गई और उन्होंने मीतू की माँ से क्या कहा कि हमें पेड़ पौधों के बारे में कुछ और जानकारी दीजिए। उन्होंने कहा, ठीक है बच्चों, आज मैं तुम्हें पेड़ पौधों के बारे में कुछ जानकारी देती हूँ। देखिए, मीतू की माँ तैयार हो गई और उन्होंने कहा, मैं आपको पेड़ पौधों के बारे में जानकारी देती हूँ, उसके बारे में बताती हूँ। सबसे पहले तो यह बात गांठ बाँध लो कि पेड़ पौधे हमारे सच्चे मित्र हैं। ये हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं। देखो, मीतू की माँ ने क्या कहा कि आप सबसे पहले एक बात को ध्यान में रखो, गांठ बाँध लो अर्थात अच्छी तरह ध्यान में रख लो कि पेड़ पौधे जो हैं वो क्या हैं, हमारे सच्चे मित्र हैं। ये हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं अर्थात बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। किस तरह से, आइए देखते हैं। ये हमें जीने के लिए ऑक्सीजन देते हैं जो शुद्ध वायु होती है। सबसे जो पहला काम है वो क्या है, पेड़ पौधे हमारे लिए ऑक्सीजन बनाते हैं। हमें क्या देते हैं, ऑक्सीजन, और जो कि शुद्ध वायु, वायु अर्थात हवा, शुद्ध हवा देते हैं। तो शुद्ध हवा हमें सांस लेने के लिए, हमें जिंदा रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो वो कहाँ से मिलता है? पेड़ पौधों से।
इनसे हमें भोजन, फल, सब्जियां, तेल, मसाले, यहाँ तक कि दवाइयाँ भी मिलती हैं। देखिए, मीतू की माँ आगे बताती हैं कि पेड़ पौधों से हमें और क्या क्या चीज़ें मिलती हैं क्या क्या लाभ होते हैं। भोजन अर्थात खाने की चीज़ें हमें मिलता है, फल, सब्जियां मिलती हैं, तेल और मसाले भी हम कहाँ से? पेड़ पौधों से ही लेते हैं। यहाँ तक कि जो मेडिसिन्स होती हैं, दवाइयाँ होती है, वो भी बहुत सारे पेड़ों से ही मिलते हैं। जड़ी बूटियाँ, पेड़ पौधे, पत्ते, इनसे ही प्राप्त होता है। सभी बच्चे मीतू की माँ की बातें बहुत ध्यान से सुन रहे थे। तभी सोनिया ने पूछा, आंटी, क्या सभी पेड़ पौधों में कोई ना कोई गुण जरूर होता है? देखिए, सारे बच्चे मीतू की माँ की बात बहुत ध्यान से सुन रहे थे और तभी अचानक उनमें से एक सहेली को, जिसका नाम सोनिया था, उसे मन में एक प्रश्न आता है उसके मन में और वो पूछती है कि सारे पेड़ पौधों में कोई न कोई गुण अवश्य होता है। यहाँ पर सोनिया ने बहुत अच्छा सा प्रश्न पूछा है और इस प्रश्न का जवाब मीतू की माँ क्या देती है, ये हम अगली कक्षा में जानेंगे। और आज हमने जितना आपको सिखाया है, जितना पढ़ा है, उसे एक बार आप अपनी तरफ से पढ़ेंगे और समझेंगे। आइए देख लेते हैं शब्द और अर्थ। यहाँ देखेंगे हमने जो पाठ अभी तक पढ़ा है उसमें जो शब्द अर्थ आए हैं, नए शब्द आए हैं, उनके अर्थों को जान लेते हैं। सहेली, सहेली अर्थात सखी, सहेली का अर्थ है सखी। अगला, उपयोगी, लाभदायक, उपयोगी, लाभदायक। अधिक, बहुत, अधिक, बहुत। अतिरिक्त, अतिरिक्त अर्थात अलावा। शुद्ध, शुद्ध अर्थात साफ, शुद्ध, साफ। वायु, वायु अर्थात हवा। तो ये कुछ नए शब्द थे जो पाठ में आए थे। इन्हें एक बार दोहरा लीजिएगा, क्योंकि परीक्षा में शब्द और अर्थ आपको आते हैं तो इनमें से भी आ सकते हैं। अगर आगे क्या होता है, मीतू की माँ क्या जवाब देती है, वो हम अगली कक्षा में जानेंगे। तब तक के लिए नमस्ते, साई राम, मुस्कुराते रहिए।